Delight IAS पर आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो UPSC Prelims एग्जामिनेशन की चीज़ें जो हैं अब आप लोगों के दिमाग में हैं, क्योंकि अगला टारगेट वही है, है ना। और सबसे बड़ा सवाल जो इस चीज़ को लेकर होता है, हम लोग हालांकि स्ट्रेटजी भी डिस्कस कर चुके हैं किस तरीके से आने वाले ग्यारह बारह महीने आप लोगों को काम करना है, बट इस स्ट्रेटजी के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है कि आपका टाइम टेबल जो है वो बहुत बेहतरीन तरीके से प्लान्ड होना चाहिए, है ना। और बहुत ही ज़्यादा बच्चे द्वंद्व में भी रहते हैं इस चीज़ को लेकर कि सर टाइम मैनेज नहीं हो पाता है, लिमिटेड टाइम होता है, चीज़ें ज़्यादा होती हैं, कितने सब्जेक्ट दिन में पढ़ने चाहिए, कौन कौन सी चीज़ों पे ध्यान देने की ज़रूरत है, अगर आपको एंटरटेनमेंट के लिए टाइम निकालना है तो उसके अंदर कौन सी चीज़ों पर काम करना चाहिए। इन सारी चीज़ों को लेकर जो आपके मन में द्वंद्व हैं, जो सवाल हैं, उन सब चीज़ों को हम लोग एक छोटी सी वीडियो के माध्यम से बट गहराई में चर्चा करने का प्रयास करेंगे, सॉल्व करेंगे उन द्वंद्वों को, उन द्वंद्वों के आंसर ढूंढने का हम लोग प्रयास करेंगे। इस टाइम टेबल को अगर आप लोग फॉलो करते हैं तो नेक्स्ट ईयर आपकी चीज़ें बहुत अच्छे से हो जाएंगी। सबसे पहले देखो इंपॉर्टेंस क्या है टाइम टेबल की। सबसे पहली चीज़ तो ये है, अगर आप किसी युद्ध के लिए तैयारी कर रहे हो, है ना, कोई एक बहुत बड़ा युद्ध, आपके जीवन से बड़ा युद्ध क्या है इसमें, है ना, आपका जीवन तय होना है अगले साल की पच्चीस मई से कि अब आप आगे जीवन में किस डायरेक्शन में जाओगे, है ना। क्या आप ऑफिसर की तरफ जाओगे या आपको फेलियर का सामना करना पड़ेगा, फिर से एग्ज़ाम की तैयारी करोगे या इस एग्ज़ाम को आप लोग छोड़ दोगे। जब ये सारी चीज़ें दिमाग में है ना, तो एक बहुत अच्छे से प्लान होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, है ना। हम लोग डिफरेंस भी देखे थे प्लानिंग और स्ट्रेटजी में। तो कंपटीशन फैक्टर को ध्यान में रखकर आप लोगों को अपना टाइम टेबल इतना बेहतरीन प्लान करना होगा। देखो बेहतर टाइम टेबल किसको बोलते हैं, है ना। अगर मैं इसकी इंपॉर्टेंस की भी बात करूं और ये भी देखूं एक अच्छा टाइम टेबल होता क्या है, वो टाइम टेबल अच्छा माना जा सकता है जिसके अंदर आपकी सारी चीज़ें सही समय पर कंप्लीट हो जाएं, है ना। सारे विषय जो हैं विद इन टाइम फ्रेमवर्क में, विद इन टाइम में कंप्लीट हो जाएं। इसका मतलब ये है कि अभी अभी से आपको एक ऐसा टाइम टेबल फॉलो करना होगा जिससे फेब या मार्च तक आपका मेंस का एग्जामिनेशन की सारी चीज़ें पूरी हो जाएं, ऑप्शनल आप लोगों का कंप्लीट हो जाए। उसके बाद जो है पच मई जैसे आपका एग्जामिनेशन है तो अप्रैल तीस तक आप लोगों का प्रीलिम्स को लेकर सारा काम पूरा हो जाए। उसके बाद थोड़ा बहुत करंट अफेयर की चीज़ें बची हों मेन्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो आप लोग बाद में प्री के बाद कर सको। तो उसको एक बेहतर टाइम टेबल आप लोग कह सकते हो, है ना। तो अब देखते हैं कि एक अच्छा टाइम टेबल या उसके अंदर कौन कौन सी चीज़ों पे हमें ध्यान देने की ज़रूरत है। देखो सबसे पहले तो आप एक चीज़ देखो, देखो दिन के टाइम टेबल की हम लोग बात कर रहे हैं ना, डेली रूटीन हमारा किस तरीके से हम लोग जो है इसको बना सकते हैं। देखो कितने घंटे पढ़ना चाहिए, सबसे बड़ा सवाल तो यही है कि दिन में कितने घंटे जो है पढ़ाई होनी चाहिए।
मेरा मानना ये है कि देखो इंग्लिश मीडियम वाले कहते हैं कि हम लोग छः सात घंटे पढ़ाई करते हैं, हिंदी मीडियम में कई बच्चे कहते हैं हम चौदह पंद्रह घंटे पढ़ाई करते हैं। ये दोनों ही चीज़ें ठीक नहीं है, ना ये ठीक है ना ये ठीक है, है ना। इंग्लिश मीडियम के लिए ये इनफ हो सकता है, बट क्योंकि कंटेंट बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से मिल जाता है, बट हिंदी मीडियम के लिए थोड़ा सा आपको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है ना, एफर्ट भी ज़्यादा करना पड़ता है। इवेल्यूशन के स्तर पर भी कुछ ना कुछ चीज़ें जो हैं कहीं ना कहीं पर अगर आप देखोगे तो इंग्लिश और हिंदी के अंदर अगर हम देखें तो इवेल्यूशन वाली चीज़ें किसके फेवर में वर्क करती हैं, इंग्लिश मीडियम के फेवर में। तो उन सब चीज़ों को, उन फैक्टर को ध्यान में रखते हुए हमें ये देखना होगा कि हम कुछ इस तरीके से प्लान करें कि हमारी तैयारी भी हो जाए और हम पे ज़्यादा बर्डन भी ना पड़े। अगर आप सत्रह अठारह घंटे दिन में पढ़ते हो तो एक्स्ट्रा बर्डन आप पे क्रिएट होगा, है ना। अगर आप बिल्कुल चार पाँच घंटे पढ़ाई करते हो फिर बर्डन इससे भी क्रिएट होगा। तो बैलेंस क्या है, आप मिनिमम अगर है क्लासेस अगर आप लोग कर रहे हैं तो दस से बारह घंटे की डेली रूटीन वाली स्टडी होनी चाहिए। ध्यान से समझ लीजिएगा इस चीज़ को, जो बच्चे है ना एकदम सीरियसली तैयारी करना चाहते हैं और उनको टाइम मैनेजमेंट को लेकर प्रॉब्लम है, बिल्कुल ध्यान से इस वीडियो को सुनिएगा और फिर उसके अकॉर्डिंग अपने टाइम टेबल को ड्रॉ करिएगा आप, है ना। तो डेली रूटीन में विद क्लासेस अगर आप 12 आवर्स की स्टडी कर रहे हो, 12 घंटे की स्टडी अगर आप कर रहे हो, आप इनफ पढ़ाई कर रहे हो। बस मेरा मानो तो पहला तो आंसर हमें मिल गया कितने घंटे पढ़ाई करनी चाहिए। और एक चीज़ कर लेना, ये नियमित होने चाहिए। संडे में चलो सात आठ घंटे पढ़ लो या छः सात घंटे पढ़ लो, थोड़ा ब्रेक ले लो, बट छः दिन आपका नियमित और रेगुलर तरीके से बारह घंटे से कम पढ़ाई नहीं होनी चाहिए। अगर इसके अंदर आप तीन चार घंटे की क्लास करते हो तो घर कम से कम आठ आवर्स की स्टडी जो है, आठ घंटे की पढ़ाई आप लोगों की होनी चाहिए, है ना। तो सबसे पहला आंसर आप लोगों को मिल गया। अब और, और ये बहुत बेहतरीन साइंटिफिक मैंने आपको चीज़ें दी हैं, ऐसा नहीं है कि मैंने बिना कुछ सोचे और बिना प्लान किए आप लोगों को कह दिया। इतना अगर करते हो ना तो आपको कोई नहीं रख सकता UPSC Prelims के एग्जामिनेशन में, है ना, और आपका कुछ छूटेगा भी नहीं। अब देखो, जैसे मैंने कहा कि मान लो बारह घंटे का टाइम पीरियड है, है ना, और बारह घंटे में मान लो आपकी तीन घंटे की क्लास भी है, है ना, थोड़ा घंटा कर करा के अगर मैं आपको ओवरऑल कहूँ, जिन बच्चों की क्लासेस हैं या जो है, चार घंटे मैं इसमें लेस कर देता हूँ, है ना, एकदम प्रॉपर तरीके से चीज़ें हो जाएंगी। अब आपके पास समय कितना बचा, आठ घंटे का समय। अब इस आठ घंटे को आपको कैसे प्लान करना है, देखो पहली प्रायोरिटी हमारी क्या है। पहली प्रायोरिटी हमारी ये है कि हमें दो सब्जेक्ट पैरेलल करने हैं। ध्यान से समझेगा इस चीज़ को, दो सब्जेक्ट्स हमें पैरेलल करने, कोई भी हो सकते हैं वो, जैसे पॉलिटी कर रहे हो आप लोग या हिस्ट्री कर रहे हो, ज्योग्राफी और इकोनॉमी कर रहे हो, जो आपको सही लगे, है ना, दो सब्जेक्ट आपको पैरेलल उठाने। इन दोनों सब्जेक्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप लोग देखेंगे तो एक एक सब्जेक्ट को आप डेढ़ डेढ़ घंटे तक दे सकते हो, है ना, डेढ़ डेढ़ घंटे आप इसको दो, डेढ़ घंटा इसको दो, तो टोटल आपके जो है तीन घंटे आपके दो सब्जेक्ट को करने में चले गए, है ना। एक ओवरऑल जो है आपका चीज़ कहाँ पे टाइम चला गया, दो सब्जेक्ट आपने कर लिए, डेढ़ डेढ़ घंटे का आपने टाइम दिया है। सबसे पहले इस चीज़ को समझो आप, है ना। कोई अब सब्जेक्ट को लेकर सवाल वो अलग से देख लेंगे कि कौन सा पहले उठाना चाहिए कौन सा बाद में, सारी चीज़ें इसमें डिस्कस करेंगे तो बहुत डिले हो जाएगा। दो सब्जेक्ट आप कोई भी उठाओ, जैसे ही वो दो सब्जेक्ट खत्म हो फिर से आप नए सब्जेक्ट यहाँ पे उठा लो। दो सब्जेक्ट कम से कम पैरेलल जरूर आप लोगों को करने हैं। उसके बाद आपका कितना चला गया, तीन यहाँ से, तो बचा कितना, पाँच घंटे। अब इस पाँच घंटे को कैसे आपको करना है, सबसे पहले आप डेली जो है दो घंटे ऑप्शनल को देंगे।
ठीक है, ये नहीं छोड़ना है। दो घंटे आपको ऑप्शनल का करना ही करना है हर दिन, और दो घंटे से ज़्यादा ऑप्शनल को देना नहीं है, ये भी सोच लो। इससे ज़्यादा अगर आपकी क्लास है कोई ऑप्शनल की ढाई घंटे की, तीन घंटे की, तो दो घंटे ही करो उसमें, है ना। ढाई, अगला आधा घंटा अगले दिन करो, है ना। और अगर बहुत ज़्यादा है कि जैसे दो घंटे दस मिनट की है तो फिर पूरी कर लो, बट ये अगर तीन घंटे की क्लास है ना तो फिर दो घंटे ही करो। मतलब मैक्सिमम एक दिन में आपको दो घंटे से ज़्यादा ऑप्शनल को नहीं देना है कंसिस्टेंट तरीके से, है ना। तो दो घंटे फिर चले गए तो आपके पास कितने घंटे बचे, तीन घंटे का समय बचा है। अभी भी आपके पास काफ़ी सारा समय बचा है, है ना। अब देखो इसके अंदर क्या करना है। इसके अंदर सबसे पहले एक चीज़ ध्यान रखो, एक घंटा आपको डेली डेली एक घंटा आपको सी सेट को देना है, है ना। सी सेट का एग्जामिनेशन जो है आपको पता है बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है पिछले कुछ सालों से, है ना। बहुत सारे बच्चे हिंदी माध्यम के खास करके सी सेट से बाहर हो जा रहे हैं। तो आपको क्या करना है, इन तीन घंटों में से एक घंटा जो है वो आपको सी सेट को दे देना है। अभी भी आपके पास कितने घंटे बचे हैं, दो घंटे का समय बचा है। एकदम सिस्टमेटिकली और साइंटिफिकली मैं आपका एक एक चीज़ ड्रॉ कर रहा हूँ, है ना। जो आपका द्वंद्व रहता है मन में वो आपको खुद से, अब देखो अगर ये समझाने के बाद भी खुद के दिमाग से चलना है तो चलते रहना, मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अल्टीमेटली नतीजा आपके सामने खुद ब खुद आ जाएगा, है ना। अगर आप, आप फॉलो करते हो, मानते हो कि एज ए टीचर आपको ज़्यादा अच्छे से हम सजेस्ट कर सकते हैं, तो इन चीज़ों को फॉलो कर लेना, वरना आपको दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। अब इन दो घंटे में क्या करना है, इन दो घंटे में डेली एक और जो है एक घंटा जो है वो आपको क्या करना है, रिवाइज करना है, ठीक है। रिवाइज करना है आपको एक घंटा। और लास्ट का जो एक घंटा आपके पास बचा है इसके अंदर अगर आप कुछ भी करना चाहें, जैसे मान लो आपको लगता है कि जैसे आपको मैपिंग करनी है तो आप थोड़ा बहुत मैपिंग कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे मेंस के इफेक्ट बनाने हैं, वो वो बना सकते हो, है ना। कुछ भी ऐसी चीज़ आप पैरेलल यहाँ पे कर सकते हो। ये एक घंटा आपका फ्री वाला है, एक घंटा है, पढ़ाई करनी है इसके अंदर। छोटे छोटे कभी रिपोर्ट्स बना ली, कभी इंडेक्स बना लिया, फैक्ट बना लिया, है ना, कुछ कुछ कभी अभ्यास तैयार कर लिए, ये वाली चीज़ें आप इस घंटे के अंदर कर सकते हो। तो टोटल मैंने साइंटिफिकली तरीके से आपको आठ घंटे का रूटीन बता दिया है, इससे ज़्यादा कुछ भी अभी करने की ज़रूरत नहीं। बहुत सारे बच्चों के मन में आएगा सर ऐसे रह गया, सर ये रहेगा, ऐसे नहीं होता है। वो वो होता है जब एक सब्जेक्ट जैसे पॉलिटी खत्म हो गया, ऐसे एक सब्जेक्ट है तो वहाँ पे ऐड करो ना उसको। उसी तरीके से जैसे ज्योग्राफी खत्म हो जाएगा तो वहाँ पे इंटरनल सिक्योरिटी ऐड करो। सब्जेक्ट दो से ज़्यादा नहीं लेने हैं, वरना दिक्कत हो जाएगी आपको। मैंने आपको विद क्लास एकदम साइंटिफिकली ये चीज़ें बता दी हैं एक एक घंटे के अंदर कि आपको चीज़ों को कैसे करना है। लास्ट में बस एक चीज़ मैं आप लोगों को और बताना चाहूँगा, वो आप कर सकते हो, वो ये कि जैसे आपके पास ना, जैसे जो आपका फ्री टाइम है, जैसे मान लो आपके पास एंटरटेनमेंट को लेकर दो घंटे हैं या एक घंटे हैं, दो घंटे खैर बहुत ज़्यादा होता है, एक घंटे का एंटरटेनमेंट अगर आप लोग रखते हो दिन में कि नहीं नहीं बात करनी है, ये करनी है, इसमें क्या करो आप, जैसे दस पंद्रह मिनट घर पर बात कर लो, है ना। अगर पंद्रह मिनट आपके जीवन में कोई ऐसा इंपॉर्टेंट पर्सन है जिसके बिना आप नहीं रह सकते, दस पंद्रह मिनट उससे बात कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, डेली बात कर सकते हो।
उसके बाद जो 30 मिनट का समय है ना आपके पास, है ना, इस 30 मिनट के समय में जैसे आप खाना खा रहे हो तो साथ में ना कुछ ऐसा सुन सकते हो जो जैसे जैसे ऑल इंडिया रेडियो वगैरह आता है, उसकी न्यूज़ वगैरह आप डेली बेस पर सुन सकते हो, है ना, कोई एडिटोरियल आप पढ़ सकते हो उस टाइम पीरियड में, इसको भी थोड़ा सा यूटिलाइज कर लेना, है ना। एंटरटेनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, एंटरटेनमेंट ये नहीं होना चाहिए कि आप मूवी देखने बैठ जाओ, तीन तीन घंटे का एंटरटेनमेंट आप कर रहे हो, वो मत करना, उससे आपको नुकसान होगा। Delight IAS के मेंटोरशिप प्रोग्राम में जुड़ने के लिए आप मुझे संपर्क कर सकते हो, ये नंबर यहाँ पे दे रखा है। एक बेहतरीन तैयारी क्लास स्टार्ट हो चुकी है, एक ही क्लास अभी ज्योग्राफी की हुई है, बहुत अच्छे तरीके से इसमें तैयारी होगी। इंतज़ार मत करिए वरना आप चीज़ों को ख़राब कर लेंगे। मैं ये तो नहीं कह सकता कि सिर्फ मैं ही आपको आईएएस बना सकता हूँ या मैं ही हूँ एक विकल्प, बट इतना ज़रूर कह सकता हूँ कि अगर आप इस ग्रुप में जुड़ते हो निराश नहीं लौटोगे।